हेलो एवरीवन, आज हम लोग डिस्कस करेंगे कि हम लोग padarth Vigyan में आंसर राइटिंग कैसे करें। ठीक है, तो दो बातें दिमाग में बिठा लीजिए कि सबसे पहला आपको जानना है कि क्वेश्चन का नेचर क्या है और दूसरा क्वेश्चन को अप्रोच कैसे करना है। ठीक है, तो उसको इस इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए मैंने तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया है किस तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं और फिर आपको अप्रोच कैसे करना है। तो देखिए, क्वेश्चन तीन तरह का आएगा। एक शॉर्ट नोट्स जो कि मैक्सिमम फाइव मार्क्स का हो सकता है, एक डिटेल नोट्स जो कि टेन मार्क्स का हो सकता है और लास्ट लॉन्ग नोट्स जो कि ट्वेंटी मार्क्स का है। ठीक है, तो ऊपर नीचे हो सकता है। तो अब हम लोग सबसे पहले देखते हैं उत्तराखंड आयुर्वेद यूनिवर्सिटी का मैंने क्वेश्चन पेपर उठाया है, जिसमें मैं शॉर्ट नोट्स वाले एक क्वेश्चन उठाती हूँ, जिसका जो क्वेश्चन है कि आप मनोविषय एवं मनोकर्म बताइए। ठीक है, फाइव मार्क्स का ये क्वेश्चन है। तो मनोविषय में आप जैसे ही बता देंगे चिंत्य, विचार्य, ऊह्य, ध्येय, संकल्प। ठीक है, तो ये ये हो गया पहला तो ये चीज़। उसके बाद इसको आप बता दीजिए कि चिंत्य क्या है, विचार्य क्या है, ऊह्य क्या है, ध्येय, संकल्प क्या है। ठीक है, और कर्म में आप बता दीजिए कि युक्तिपूर्वक विचार करके एक अर्थ की स्थापना करना इसका कर्म है मन का। टू the point आप आंसर भी दे देते हैं। ठीक है, ये हो गया फाइव। शॉर्ट नोट्स थोड़ा सा ईजी हो जाता है बताना। फिर आता है जो डिटेल नोट्स जो कि टेन मार्क्स में आता है। तो अगर मैं टेन मार्क्स में लूँ तो हम लोग इसको ले सकते हैं, जैसे क्वेश्चन आया हुआ है कर्म की परिभाषा और इसके भेदों की व्याख्या करें। तो जब भी हम लोग इस तरह के क्वेश्चन यानी लॉन्ग डिटेल नोट्स हैं तो इसमें डिटेलिंग ही करनी है ओवरऑल आपको। तो जैसे आप कर्म की परिभाषा बता रहे हैं, ठीक है, तो सबसे पहले आप क्या कीजिए, आप कर्म की निरुक्ति जानते हैं तो निरुक्ति लिख दीजिए, अगर नहीं जानते तो सीधे सीधे परिभाषा लिख दीजिए उसकी। ठीक है, और एक श्लोक है जो कि जो कि कर्म के लक्षण में आता है, संयोगे च विभागे च कारणम द्रव्यमाश्रितम कर्तव्यस्य क्रिया कर्म कर्म नान्यदपेक्षते। अगर आपको याद है तो ठीक है, नहीं तो आप ऐसे भी कर सकते हैं, जितना भी याद है आप वो उसको लिख करके और एक रेफरेंस डाल दीजिए कि ये इस जगह से श्लोक उठाया गया है। ठीक है, आप रेफरेंस भी डाल देंगे तो मार्क्स मिल जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है कि नहीं मिलेगा। तो उसको लिख करके फिर आप उसको एक्सप्लेन कर दीजिए, श्लोक को एक्सप्लेन कर दीजिए। ठीक, ये हो गया। उसके बाद क्वेश्चन में पूछा है कि इसके भेद का व्याख्या करें। अब जब इसके भेद आप लिखेंगे तो आप अलग अलग दर्शन ने जो जो इनके भेद बताए हैं, जैसे कि वैशेषिक दर्शन ने बता दिया है उत्क्षेपण, अपक्षेपण, आकुंचन, प्रसारण, गमन। ठीक है, ये बता दीजिए। उसके बाद आप बता सकते हैं आयुर्वेद में पंचकर्म के बारे में बताया गया है, फिर त्रिविध कर्म भी बताया गया है जिसमें आपके शारीरिक, मानसिक, वाचिक आ जाते हैं। फिर अगर आप कोई एग्जाम्पल जानते हैं या प्रैक्टिकली कोई एक्सपीरियंस आपने किया है उस चीज़ को लेकर के, इस कॉन्सेप्ट को अगर आप समझते हैं तो आप अपना एग्जाम्पल भी डाल सक डाल सकते हैं उसमें। ठीक है, अब आता है लॉन्ग नोट्स, सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट, जो कि थोड़ा सा टाइम टेकिंग हो जाता है क्योंकि लॉन्ग नोट्स में आपको बहुत सारी चीज़ें बतानी होती है। तो जैसे अब मैं क्वेश्चन ले रही हूँ यही उत्तराखंड आयुर्वेद यूनिवर्सिटी का padarth vigyan फर्स्ट पेपर का, दर्शन शब्द की निरुक्ति व्युत्पत्ति लिखते हुए इसके प्रकार एवं भारतीय दर्शनों का सामान्य परिचय देकर आयुर्वेद दर्शन का विस्तार से वर्णन कीजिए। इस क्वेश्चन में कितनी सारी चीज़ें हैं जो उसने बता दी, आपको ये बताना है, जैसे कि निरुक्ति हो गया, व्युत्पत्ति हो गया, फिर उसके प्रकार बताना है और भारतीय दर्शन का सामान्य परिचय देना है। इसमें डायरेक्ट इसने पूछ लिया है कि निरुक्ति, व्युत्पत्ति, उसके प्रकार और सामान्य परिचय देना है। फिर आपको आयुर्वेद दर्शन का विस्तार से वर्णन भी करना है। तो इसने आपको कितना अच्छा ऑप्शन ही दे दिया है कि आप डायरेक्ट डायरेक्ट ये सारी चीज़ें, तो अगर आप टू the point answer भी लिखते हैं ना तो बहुत आराम से ट्वेल्व टू फिफ्टीन तो आराम से मिल जाएगा आप। और सबसे ख़ास बात ये है कि अगर आपको थोड़ा बहुत प्रैक्टिकली आपने एक्सपीरियंस किया है इस चीज़ को लेकर के, जैसे वैशेषिक दर्शन में हम लोग षट पदार्थ पढ़ते हैं, अगर उससे रिलेटेड आप कोई एग्जाम्पल प्रैक्टिकली एक्सपीरियंस आपने किया है तो आप वो एग्जाम्पल्स भी लिख सकते हैं, ठीक है। कोई अगर आपने रिसर्च पेपर पढ़ा है उस चीज़ को लेकर के तो आप उस एग्जाम्पल को भी वहाँ पर लिख सकते हैं। तो जो क्वेश्चन हमने ये देखा तो इसमें आपसे डायरेक्ट डायरेक्ट आपने इसने पूछ लिया है निरुक्ति क्या है, व्युत्पत्ति क्या है, भेद, ठीक है। तो लेकिन अगर क्वेश्चन आ जाता है कि दर्शन क्या है और वैशेषिक दर्शन की व्याख्या कीजिए, मान लीजिए अगर ऐसा क्वेश्चन आता है लॉन्ग में ट्वेंटी मार्क्स का आया है, तो आपको कैसे अप्रोच करना है। तो जब भी इस तरह का क्वेश्चन आए तो सबसे पहले आपको निरुक्ति, व्युत्पत्ति, परिभाषा यानी कि बेसिक इंट्रोडक्शन देना है। बेसिक इंट्रोडक्शन में आपका क्लासिफिकेशन भी आ जाएगा, क्लासिफिकेशन दे देंगे आस्तिक दर्शन, नास्तिक दर्शन, ठीक है। फिर आप उसके डिटेल एक्सप्लेनेशन में जाइए, थोड़ा बहुत बताइए कि कौन से दर्शन क्या हैं, इनको वेदवादी कहा गया है, कौन ईश्वरवादी हैं, ये सब चीज़ें आप अपने हिसाब से बता सकते हैं, ठीक है। फिर आप आ जाइए वैशेषिक दर्शन पे कि वैशेषिक दर्शन क्या है। वैशेषिक दर्शन में जब आपने बताया, फिर उसमें सबसे पहले आप बताइए प्रवर्तक कौन है, भाष्यकर्ता कौन है, उसके बाद कितने प्रमाण माने हैं, कितने पदार्थ माने हैं, कर्म क्या है, द्रव्य गुण, फिर उसकी विशेषता क्या है, कौन से वाद माने हैं, ठीक है, ये सब चीज़ें बता सकते हैं। फिर लास्ट में आप क्लिनिकल पॉइंट्स बता सकते हैं उसमें कि क्लिनिकल यूज़ क्या है वैशेषिक दर्शन का, ये बता दीजिए। फिर दर्शन का और आयुर्वेद में जो है संबंध क्या है, वैशेषिक का आयुर्वेद से संबंध क्या है, जो कि क्लिनिकल यूज़ में भी आपका आ जाएगा। तो इस तरह से आप इसको एक्सप्लेन करेंगे तो ट्वेंटी मार्क्स के लिए ये सफिशिएंट आंसर है। I hope कि इन क्वेश्चंस के माध्यम से आपको समझ में आ गया होगा कि आपको कैसे अप्रोच करना है इन क्वेश्चंस के नेचर को लेके। कोई भी क्वेरी है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। Thank you for watching my video and take care.